जब भी आप अपने डायलर में जाते होंगे और contact को save करते होंगे, ठीक है, वहाँ पे इमोजी लगाते होंगे नेम के अंदर, तो वहाँ पे आपका इस तरीके का एरर आ रहा होगा, जैसे कि अभी मैं आपको दिखा रहा हूँ, ठीक है, couldn't save contact change, इस तरीके से एक एरर आ रहा है, ठीक है। इस problem को हम fix करेंगे आज की इस वीडियो में। एक से डेढ़ मिनट की वीडियो है, ज़्यादा लंबी वीडियो नहीं है, ठीक है। बस आपको इस वीडियो को स्टेप बाय स्टेप देखना होगा और जो मैं आपको बताऊँगा वही आपको फॉलो करना होगा। एक सौ दस परसेंट इस वीडियो में fix करूँगा, ठीक है। तो सबसे पहले आपको क्या करना है, सबसे पहले आपको अपने प्ले स्टोर पे जाना है और यहाँ पे आपको लिखना है फ़ोन बाय गूगल, ठीक है। तो चलिए हम डाल देते हैं फ़ोन बाय, ठीक है, गूगल, इस तरीके से डालेंगे फ़ोन बाय गूगल। यहाँ पे इसे आपको अपडेट करना होगा, ठीक है। अपडेट पे क्लिक करेंगे, अपडेट कर लेना होगा। अपडेट होने के बाद सिंपल से आप यहाँ बाहर निकलेंगे, उसके बाद आपको अपने डायलर में जाना है। अब आप जैसे ही डायलर में आएंगे, अब यहाँ पे जो contact जो आपका यहाँ पे डालेंगे, ठीक है, चलिए हम डाल देते हैं। जैसे एक्स वाई जेड कोई भी नेम हो गया, इस तरीके से जैसे आप डालेंगे, ठीक है, इस तरीके से नंबर डालेंगे। उसके बाद क्रिएट न्यू contact पे आप जैसे ही क्लिक करेंगे, यहाँ पे आपका इस तरीके से खुल के आ जाएगा, ठीक है। अब यहाँ पे क्या करते होंगे, आप जब नेम यहाँ डालते होंगे, जैसे कि मैं डाल रहा हूँ कोई नेम यहाँ पे, जैसे कि विमलेश ही डाल देता हूँ, विमलेश इस तरीके से, ठीक है, जैसे कि इसे हम हटा देते हैं, विमलेश कुमार, ठीक है, लास्ट नेम सॉरी यहाँ कुमार डाल देते हैं, यहाँ पे डाल देंगे के यू एम ए आर, और यहाँ पे कोई ना कोई हम इमोजी लगा देते हैं, ठीक है। तो आप इस तरीके से कोई एक्स वाई जेड इमोजी लगा दीजिए, ठीक है। फिर उसके बाद यहाँ पे आप save करेंगे तो मेरा save हो जाएगा, लेकिन आपका नहीं हो रहा होगा। तो आपको सिंपल सी ये लिखा है save टू, तो इस पर आप क्लिक करेंगे। यहाँ पे आपकी जो सिम सिलेक्ट होगी, यहाँ पे आपको अपनी जीमेल को सिलेक्ट करना होगा, ठीक है। किसको सिलेक्ट करना है, ईमेल आईडी को, ठीक है। उसे आप सिलेक्ट कर लेंगे। अब मैं आपको देता हूँ, उसे सिलेक्ट करने का बहुत ही अच्छा ये इसलिए रहता है कि आप जब भी आप अपने फ़ोन को रीस्टार्ट या रिबूट या हार्ड रीसेट करेंगे तो आपका जीमेल के अंदर ही contact save हो जाता है, कोई दिक्कत नहीं आती उससे, ठीक है। तो आपको अपनी जीमेल को यहाँ सेलेक्ट कर लेना होगा। आप यहाँ सिम सेलेक्ट करके रखे हुए हैं इसलिए आपको problem आ रही होगी, ठीक है। सिम में क्या होता है, सिम में बहुत सारा स्टोरेज नहीं होता है, इसलिए problem आती है। तो यहाँ पर मैं हमेशा से आपसे कहता हूँ कि आप अपने यहाँ पर ईमेल I को ही अटैच कर लीजिए, ठीक है। उसके बाद आप save पर क्लिक करेंगे तो ये आप देख सकते हैं, ये देखो save हो चुका है, ये नंबर ऊपर आ चुका है, ठीक है। तो इस problem को दोस्तों इसी तरीके से आप fix कर सकते हैं। फिलहाल इस वीडियो में विदा लेता हूँ। जय हिंद।